नमस्कार, मैं deeksha singh, Boldsky में आपका स्वागत है। देश में बढ़ते मरीजों की संख्या को देखते हुए दिल्ली के 7 जिले भी 31 मार्च 2020 तक लॉकडाउन कर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल अनिल बैजल ने रविवार को इसका ऐलान किया है। किसी भी व्यक्ति को लॉकडाउन के दौरान जरूरी सेवा को छोड़कर अपने घर से बाहर निकलने की इजाजत नहीं होती है। इस बीच कम्युनिटी स्प्रेड को रोकने के लिए रविवार को जनता कर्फ्यू का ऐलान किया था। इसके बाद अब तक देश के कम से कम 74 जिलों में लॉकडाउन कर दिया गया है। बता दें कि सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के कई देशों जैसे चीन, इटली, स्पेन, लंदन आदि में पूरी तरह लॉकडाउन की स्थिति कायम है। तो चलिए आपको बताते हैं लॉकडाउन से जुड़ी 10 जरूरी बातें। लॉकडाउन के तहत कई सेवाएं प्रभावित हो सकती हैं। इस दौरान कोई भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं चलेगा। इसमें प्राइवेट बसें, टैक्सी, ई रिक्शा, आवश्यक सेवा के हिसाब से 25% बसें चलने की छूट दी जा सकती है। रोजाना की जरूरत की चीज बेचने से संबंधित दुकानें खुली रहेंगी। लॉकडाउन सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने का सबसे प्रभावी उपाय साबित हो सकता है। लॉकडाउन में प्राइवेट दफ्तर बंद कर दिए जाते हैं, लेकिन कर्मचारी को ऑन ड्यूटी रहना होता है। ऐसे में कर्मचारियों को पूरी सैलरी देनी पड़ती है, चाहे वो परमानेंट हो या कॉन्ट्रैक्ट पर हो। बैंक एवं एटीएम, बीमा कंपनियां, दूरसंचार सेवा प्रदाता एवं अन्य संचार सेवा, पोस्ट ऑफिस, गेहूं व चावल से जुड़े ट्रांसपोर्टेशन पर कोई रोक नहीं लगती। किसी भी शहर को लॉकडाउन करने में सरकार आम दुकानें, सिनेमा हॉल, स्कूल और मॉल तक बंद करने के आदेश दे देती है। लॉकडाउन में सभी दुकान, बाजार, ऑफिस, गोदाम, साप्ताहिक बाजार, प्रतिष्ठान बंद रहते हैं। बैंक से पैसे निकालने भी जा सकते हैं। लॉकडाउन का अर्थ है कि आप अनावश्यक कार्य के लिए सड़कों पर ना निकलें। खाना, दवाई, बिजली, पानी और अन्य आवश्यक काम जारी रहेंगे। ग्रोसरी, दूध, मीट, केमिस्ट और दवाई की दुकानें खुली रहेंगी। लॉकडाउन के दौरान सार्वजनिक स्थल पर 5 से ज्यादा लोग जुटने पर धारा 144 के तहत कार्रवाई की जा सकती है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।